राग केदार राग केदार की उत्पत्ती कल्यान थाट से हुई है इस राग में दोनों मध्यमों यानि शुद्ध मं और तीव्र मं का प्रयोग होता है शेश सभी शुद्ध स्वर प्रयोग किये जाते हैं इस राग के आरुह में रिशब और गंधार यानि रे और गः ये दोनों स्वर वर्जित हैं और अवरुह में गंधार यानि गः का अल्प वक्र प्रयोग किया जाता है इस प्रकार इसके आरुह में पांच और अवरुह में छेह स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राग की जाती औरव शाडव है इस राग का वादी स्वर मध्यम यानि महे और समवादी स्वर शडज यानि सहे इस राग का गायन समय रात्री का प्रथम प्रहर है राग केदार की आरोह अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिये आरोह अब सुनिये आवरोह इस राग की पकड इस प्रकार है अब प्रस्तुत है राग केदार की स्वर मालिका जो तीन ताल मध्यलय में निबद्ध है इसमें सोलह मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर मालिका की स्थाई सारी सापा पा मापधा धाधा पा मापधा मापा मा सारी सापा पा अब प्रस्तुत है इस स्वर मालिका का अंतरा पाप सारी साधा सारी सानी धापा पाप सारी साधा सारी सानी धापा माप सारी साधा पा माधा पा मारिका अब ही आपने सुनी राग केदार की स्वर्माली का अब सुनी इसी स्वर्माली का पर आधारित एक रचना बोल हैं फूलों से नित हसना सीखो पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई पूलों से नित हसना सीखो पूलों से नित हसना सीखो बारों से नित गाना पूलों से नित हसना सीखो अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा तरुकी जुकी डालियों से नित सीखो शीष जुकाना सीखो शीष जुकाना पूलों से नित हसना सीखो पूलों से नित हसना अभी आपने सुनी राग केदार की स्वर्मालिका साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित रचना और आधारित रचना राग के राधा ब्रुके undertव स्वற्ति जुकाना थीत है उर्माल अक्सयल आप्रण एम झत्यक की जुकाना है कर दो